हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब। आप सभी का स्वागत है एक बार फिर से आपके अपने चैनल Silai Machine Wale में। आज हमारे पास दो अलग-अलग कंपनी के केस है जो कि इंडस्ट्रियल Silai machine के हैं और ये जो केस है इसमें से एक केस लोकल है और एक केस ब्रांडेड है। तो जैसा कि देखते हैं आप, पहले नंबर का केस इस पे लिखा हुआ है हाया, देखिए आपको समझ में आ रहा होगा, इस पे लिखा हुआ है हाया। और दूसरे नंबर का केस है जिस पे लिखा है वी, और ये भी एम्बॉस पे उभरा हुआ है और ये भी एम्बॉस पे उभरा हुआ है और इसकी बनावट भी काफ़ी अच्छी है, सेम बनावट है और इसकी क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी स्मूथ दिख रही है जिस पे वी लिखा हुआ है। और वहीं आपके हाया पे भी काफ़ी अच्छी क्वालिटी दिख रही है और सारी चीज़ें बहुत ही अच्छी है। अब हम जान लेते हैं इनमें से अच्छा वाला कौन सा है। तो सबसे पहले हम जान लेते हैं ख़राब के बारे में। तो ये जो वी वाला है ये लोकल वाला है, इसके अंदर बहुत प्रॉब्लम आती है, जल्दी ही इसकी पट्टी ख़राब आ जाती है और जो इसमें से धागा चलता है वो भी मतलब कभी लूज चलेगा कभी टाइट चलेगा, एकदम बराबर नहीं चलता है और ये हमेशा प्रॉब्लम देते रहता है सिलाई में। वहीं हम हाया का केस देख लेते हैं जो कि बहुत ही शानदार केस आता है और इसकी पट्टी की मजबूती क्वालिटी बहुत अच्छी आती है। इसमें एक जैसा धागा चलता है, पट्टी पर भी रेशा नहीं आता है जिससे कि हमारा धागा ख़राब चलने लगे। तो ये वाला केस काफ़ी लंबे समय तक के चलता है और मेरी अगर मानोगे तो आप हाया का केस अपनी मशीन में लगाओगे तो काफ़ी लंबे समय तक के आपको मशीन में धागे की समस्या नहीं आएगी, जिससे कि जाला बनना, लूप बनना प्रॉब्लम आती है वो नहीं आएगी। और याले केस से आपको धागे में प्रॉब्लम आएगी, लूप बनना, कभी जाले आना, कभी सिलाई बराबर नहीं आना, खिंची खिंची आना, क्योंकि इसकी जो पट्टी होती है वो कभी एक जैसी नहीं चलती है। देखिए अभी भी पट्टी में कितना उठाव दिख रहा होगा आपको एक साइड से और ये एकदम कॉर्नर से है। और जो हाया की पट्टी है वो देखिए एकदम चिपकी हुई पट्टी रहती है। देखिए जो दिख रही है ना आपको, ये पूरी चिपकी हुई पट्टी रहती है, इस कारण से ये बहुत अच्छे तरीके से चलता है और याला दिक्कत देता है और पट्टी भी ख़राब हो जाती है। दोस्तों हमने इस वीडियो में जाना कि कौन सा केस अच्छा है। दोस्तों अगर आपको ये केस लेना है तो मैं डिस्क्रिप्शन में इसकी आपको लिंक प्रोवाइड करा दूंगा, आप वहां पर जाकर भी इसे बाय कर सकते हैं। अगर दोस्तों वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को कर दीजिए लाइक, चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब। इसी तरीके के वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल का बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें। मिलते हैं किसी और वीडियो में, जब तक के लिए बाय बाय।